Manisha food kitchen में आप सबका स्वागत है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में लाइक और बेल आइकन का बटन भी ज़रूर दबाएँ। आज बनाइए चना उड़द की दाल, बहुत ही खाने में टेस्टी लगती है। अगर आपने कभी इस तरीके से नहीं बनाई है तो एक बार ज़रूर बनाकर खाएँ। चना उड़द की दाल इसको बनाने के लिए यहाँ मैंने लिया कटा हुआ प्याज, हरी मिर्च और टमाटर। लहसुन को मैंने थोड़ा सा हींग डालकर कूट लेंगे, इसका पेस्ट बना लें। पेस्ट बन चुका है इसका। अब तेल को गर्म करेंगे। तेल गर्म होने के बाद डाल देंगे आधा चम्मच जीरा। जीरा भुनने के बाद डाल देंगे कटा हुआ प्याज, हरी मिर्चें। प्याज को भून लेंगे हम। प्याज भून चुके इसमें डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च और आधा चम्मच धनिया पाउडर और डालेंगे कटा हुआ टमाटर। इनको अच्छे से मिक्स कर लें। टमाटर को भी भूनेंगे ढककर, जिससे कि टमाटर सॉफ्ट हो जाएँ। टमाटर को मैश कर लेंगे। अब यहाँ पे हम डालेंगे हम चना और उड़द की दाल। दाल को मैंने धो लिया है। अब दाल को भी मसाले के साथ थोड़ी देर भून लेंगे, एक आधे मिनट के लिए। दाल हमारी भुन चुकी है। अब इसमें डाल देंगे पानी। जितनी हमारी दाल है उसका मैंने तीन गुना पानी लिया है और डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार। नमक को अच्छी तरह मिक्स कर लें। अब इसमें डाल देंगे हम लहसुन और हींग जो हमने कूट के रखा था। इसमें थोड़ा पानी डाल के इसमें डाल दें। इससे दाल में बहुत ही अच्छी खुशबू और आएगी, बहुत ही टेस्टी बनेगी। अब कुकर का ढक्कन लगाकर तीन या चार सीटी आने तक पका लेंगे या फिर दाल के गलने तक पका लें। कुकर की गैस निकालेंगे। अब कुकर का ढक्कन खोलें। दाल को अच्छी तरह मिक्स कर लें एक बार। दाल हमारी पक चुकी है। अब इसमें डाल देंगे आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और कटा हुआ हरा धनिया। दाल को मिक्स कर लें और बनकर तैयार है हमारी urad chane ki daal। बहुत ही टेस्टी लगती है। आप भी एक बार इस, इस तरीके से ज़रूर बनाकर खाएं urad chane ki daal। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलें।